Hello friends, welcome to wifistudy.com, one stop destination for all competitive exam presents current affair 2017 February second week in Hindi. So friends, जो भी इंपॉर्टेंट आपके लिए पेपर के लिए है फरवरी सेकंड वीक में करंट अफेयर में से, वो सभी हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसके अंदर हम ना ही सिर्फ international सेक्शन कवर अप करेंगे, इसके अलावा national, trade and banking, sports, appointments, everything वो सभी कवर अप करेंगे जो कि आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, ये हमारा A to Z vocab pen drive course है। अगर आपको वोकैब्स में प्रॉब्लम है और आप ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते हैं तो आप हमारा ये कोर्स परचेज कर सकते हैं, जहां आपको मिलती है बहुत शॉर्ट ट्रिक्स जिनसे आप तीन हज़ार वोकैब्स याद कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ मिलता है meaning in Hindi, synonyms, example, images. और अगर ये आप वोकैब ट्वेंटी फोर ऐप के थ्रू एसेस करते हैं तो आपको मिलता है फोर नाइन्टी सेवन रुपीज़ में। और अगर आपको ये eight G B pen drive में चाहिए तो आपको मिलेगा नाइन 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 में। और अगर आपको कॉल करना है या फिर कोई क्वेरी है तो आप इस नंबर का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा वोकैब ट्वेंटी फोर ऐप है। अगर आपको दस नए वर्ड सीखने हैं डेली द हिंदू एडिटोरियल में से तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आपको मिलते हैं प्रैक्टिस टेस्ट, ट्रांसलेटर, डिक्शनरी, कई सारे क्वेश्चन जो कि आपकी वोकैब को वाकई में बहुत स्ट्रॉन्ग कर देंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप हमें सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको और हेल्प कर सकें आपके पेपर को क्लियर कराने में। देखते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले international सेक्शन, उसके बाद देखेंगे national. तो सबसे पहले international सेक्शन में दुनिया में क्या इंपॉर्टेंट हुआ वो देखते हैं। Which country has become the world largest producer of solar energy? तो दुनिया के अंदर सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर सोलर एनर्जी का कौन बन गया है, कौन सा कंट्री बन गया है? तो देखते हैं पहले न्यूज़, उसके बाद देखेंगे इसका answer. So the China has become the world largest producer of solar energy according to a new report from the country's energy administration. इससे पहले जर्मनी हुआ करता था जो कि forty point seven eight gigawatts gigawatts की कैपेसिटी से प्रोड्यूस किया करता था। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है चाइना। चाइना आपका आंसर है जो कि दुनिया का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सोलर एनर्जी का। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि as of thirty first December two thousand sixteen, दो हज़ार सोलह खत्म होने तक इंडिया की जो सोलर ग्रिड कम्युनिटी कैपेसिटी थी वो भी nine point zero one gigawatt थी। ओके, और दो हज़ार पंद्रह के अंदर इंडियन गवर्नमेंट ने भी एक्सपेंड किया अपने सोलर जो प्लान्स है और उन्होंने टारगेट किया कि हम सौ हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे इसके अंदर सोलर एनर्जी के अंदर, और हंड्रेड गीगावाट अपन सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे, जिसमें से चालीस गीगावाट तो रूफटॉप सोलर एनर्जी होने चाहिए। और ये इन्होंने कहा दो हज़ार बाईस तक का इनका टारगेट है। ओके, तो इंडिया भी बहुत बड़ा मार्केट बन चुका है एक सोलर एनर्जी का, और इंडिया भी काफ़ी मेहनत कर रहा है सोलर एनर्जी को आगे बढ़ाने के लिए। तो आपका जो आंसर था दुनिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन बन गया है, China. Which country has hosted BIMSTEC senior official meeting? तो कौन सा कंट्री जो कि होस्ट कर रहा है बिम्स्टेक की सीनियर ऑफिशियल मीटिंग को? तो देखते हैं न्यूज़। ओके, तो ये जो सेवनटीन सेशन हुआ है बिम्स्टेक का, ये कौन कहाँ हुआ है? काठमांडू में हुआ है। ओके, और दो हज़ार सत्रह के अंदर, और नेपाल इसका होस्टिंग होस्ट कर रहा है इसको, जो करंट चेयर है जो इसकी बिम्स्टेक की, वो किसके पास है? नेपाल के पास है। और ये फोर्थ बिम्स्टेक समिट होस्ट कर रहा है? तो आपका जो आंसर है वो नेपाल है। और आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, बिम्स्टेक के बारे में ये है क्या, ये इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। ओके, जैसे कि सार्क इंपॉर्टेंट है, एशियन इंपॉर्टेंट है, वैसे ही बिम्स्टेक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों का ही कोलैबोरेशन, सार्क का और साथ में एशियन का, दोनों का ही कोलैबोरेशन है ये बिम्स्टेक, जिसके अंदर दोनों ही देश इसके अंदर आते हैं। ओके, जैसे कि इसके जो मेंबर्स हैं, अगर मैं आपको बात करूं मेंबर्स को, सेवन नेशंस के मेंबर हैं, उसका पूरा नाम जो है वो है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and the Economic Cooperation, ये इसकी फुल फॉर्म है। और इसका जो सेक्रेटरीट है वो है ढाका के अंदर, यानी कि बांग्लादेश के अंदर। ओके, और जो इसके मेंबर्स हैं वो हैं बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका और साथ में म्यांमार और थाईलैंड। तो म्यांमार और थाईलैंड ये दो देश कहाँ से आए? एशियन से आए, बाकी सारे किसके हैं? सार्क के हैं। ओके, तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। तो सेवन कंट्रीज हैं, पांच अपने यहाँ से और दो एशियन से। देखते हैं अगला question, Which country has imposed a ban on Basant festival? तो बसंत फेस्टिवल के ऊपर बैन लगाने वाला कौन सा देश है? तो पाकिस्तान बैन बसंत फेस्टिवल। तो जो नवाज शरीफ है, ओके, उन्होंने भी इसके बारे में काफ़ी कमेंट किए थे कुछ टाइम पहले। और पाकिस्तान के जो पंजाब के जो चीफ मिनिस्टर है शहबाज शरीफ, उन्होंने इम्पोज कर दिया है complete ban on Basant, a festival celebrated to mark the start of a spring season. तो उनको ये लगता है कि बसंत से, इससे काइट उड़ाने से काफ़ी डेंजर होता है लोगों की लाइफ को, तो उस वजह से इन्होंने इसको बैन कर दिया है। तो आपका आंसर जो है वो है Pakistan. Ayala Water and Ecological Limited, a company from dash will contribute in cleaning the river Yamuna. तो अयाला वाटर इकोलॉजिकल लिमिटेड एक कंपनी है किसी देश की, वो कंट्रीब्यूट कर रही है क्लीन करने में यमुना को। तो ये कौन से देश की कंपनी है? तो देखते हैं news. The Delhi government has decided to employ Israeli technology to clean the Yamuna river for a clean environment and water. Okay, तो इजरायली फर्म है ये, जिसको जो कि दिल्ली गवर्नमेंट ने बुलाई है और इनकी हेल्प से ही यमुना रिवर को साफ करने की बात कर रहे हैं। ओके, ये आठ किलोमीटर का एक, एक सीवेज स्क्रैच है जिसको स्क्रैच है जिसको ये क्लीन करने की बात कर रहे हैं। ओके, तो आपका जो आंसर है वह इजराइल, सी आपका आंसर है। Who will be the third Indian origin women to go to space? तो तीसरी इंडियन ओरिजिन वुमेन कौन है जो कि स्पेस में जा रही है? तो देखते हैं सबसे पहले news. An Indian origin neurosurgeon currently based in the Canada has been shortlisted by the NASA for its 2018 space mission under the Citizen Science Astronaut Programme. तो सिटीजन साइंस एस्ट्रोनॉट प्रोग्राम के तहत एक न्यूरोसर्जन है इंडियन ओरिजिन की, जिन्होंने इनको चुना है और इनका नाम है शौना पांड्या। ओके, डॉक्टर शोना पांड्या है जो कि स्पेस में जाने के लिए इनको सेलेक्ट करा गया है और ये तीसरी पर्सन होगी जो कि इंडियन ओरिजिन वुमेन होगी। कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद में थर्ड पर्सन, तो आपका आंसर है A. Xinhua news agency is related to which country? तो ये जो न्यूज़ एजेंसी है ये कौन से देश से बिलोंग करती है? तो देखते हैं पहले news. China has release the theme and the cooperation priorities of the 2017 BRICS summit. तो जैसे कि आप सभी को पता है कि अगला जो ब्रिक्स समिट होने वाला है वो चाइना में होने वाला है। ओके, जियामैन के अंदर ये होने वाला है और यहाँ पे इन्होंने अपनी थीम भी रिलीज करी है जिसका नाम है BRICS stronger partnership with a brighter future. Okay, ये इस साल की 2017 की थीम होगी और ये चाइना के अंदर हो रहा है और सभी देश पर को पता है कि ब्रिक्स में अंदर कौन कौन से देश है, Brazil, Russia, India, China and South Africa है। और इसका इनॉग्रेशन जो सबमिट हुआ था, पहला जो सबमिट हुआ था 2009 के अंदर, वो रशिया के अंदर हुआ था। वहाँ साउथ अफ्रीका ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, जो इनॉग्रेशन, जो पहला जो सबमिट हुआ था ब्रिक का, उसके अंदर ब्रिक ही था, ये एस नहीं हुआ करता था उस टाइम पे, यानी कि चार ही देश हुआ करते थे। उसके बाद में साउथ अफ्रीका ने 2010 में इसको ज्वाइन किया। ओके, अभी तक टोटल आठ सबमिट इसके हो चुके हैं और लास्ट ईयर का जो सबमिट हुआ था वो गोवा के अंदर हुआ था। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। और इस बार कहाँ हो रहा है, ये चाइना के अंदर हो रहा है। ओके, तो ये चाइनीज़ एजेंसी है जिसने ये जारी किया है, अपना बताया है इन्होंने कि थीम और बाकी कॉरपोरेशन प्रायोरिटीज़ सेट कर दी है चाइना ने अगले ब्रिक्स समिट के लिए। तो सो फ्रेंड, थोड़ी बहुत चाइना के बारे में जानकारी रखना भी आपको ज़रूरी है पेपर के लिए। जैसे कि चाइना की कैपिटल बीजिंग है, करेंसी युआन रेनमिनबी है, प्रेसिडेंट जिनपिंग है और प्राइम मिनिस्टर ली कीपिंग है। देखते हैं अगला, which country is hosting naval exercise Aman 2017। तो अमन 17 नाम की जो नेवल एक्सरसाइज कराने वाला कौन सा देश है जो कि इसको होस्ट कर रहा है? तो देखते हैं news. The multinational Aman 17 naval exercise kicked off in Karachi with 37 countries taking part in event. तो 37 कंट्रीज देश इसमें, 37 देश है जो कि इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये कहाँ पे हो रहा है? कराची में हो रहा है। ओके, कराची कहाँ है? पाकिस्तान के अंदर है। और एक ये ऑल्टरनेटिव ईयर होने वाली एक एक्सरसाइज है और ये फिफ्थ एक्सरसाइज है जिसमें 37 कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो आपका जो आंसर है वो है पाकिस्तान। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद, करेंसी है रूपी, प्रेसिडेंट है मामून हुसैन और प्राइम मिनिस्टर है Nawaz Sharif. Which Indian airport is the twelfth most busiest airport in the world? तो दुनिया का बारहवां सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट कौन सा है जो कि भारत के अंदर है? तो देखते हैं news. Delhi international airport was the twelfth busiest airport world wide for the month of November 2016 according to latest report published by the ICAO, that is International Civil Aviation Organisation. तो ICAO ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी जिसमें बताया कि नवंबर 2016 के अंदर सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट दुनिया का बारहवां कौन सा दिल्ली एयरपोर्ट रहा है। तो आपका जो आंसर है वो है बी, दिल्ली एयरपोर्ट। और आपको ये भी जान ध्यान रखना जरूरी है फ्रेंड कि ICAO का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये मॉन्ट्रियल के अंदर है, जो कि कहाँ पर है? कनाडा के अंदर है। ओके, तो ये भी आपको ध्यान रखना जरूरी है। अब देखते हैं national news. Which is the first state in the North East to implement e cabinet solutions? तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर अपने कौन सा ऐसा पहला स्टेट है जो कि ई कैबिनेट सोल्यूशन लेके आया है? तो देखते हैं news. Arunachal became first N E state to implement e cabinet solution. तो अरुणाचल प्रदेश वो पहला स्टेट बन गया है जो कि ई कैबिनेट सोल्यूशन लेके आया है। तो आपका आंसर है A, Arunachal Pradesh. Okay, using this system the cabinet members can assess the cabinet notes before the meeting. और इसके साथ में ई कैबिनेट से हो क्या जाएगा फ्रेंड्स, जो कैबिनेट मेंबर्स हैं इनके विधानसभा के, वो पहले ही जो कैबिनेट नोट्स हैं वो मीटिंग से पहले ही इनको मिल जाएंगे कि क्या डिस्कस करना है, क्या टॉपिक चल रहा है, किस बारे में आज डिबेट होगी, उन सभी के बारे में इनको मिल जाएगा, पता लग जाएगा। Which state has inaugurated first smart police station in India? तो देश में पहला स्मार्ट पुलिस स्टेशन इंडिया में कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? और ये किया गया है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश के अंदर। Okay, first smart police station inaugurated in Andhra Pradesh. तो आपका आंसर है D.
Which city has hosted global conference on nuclear terrorism? तो कौन सी सिटी है जो कि होस्ट कर रहा है global conference on nuclear terrorism? Okay, देखते हैं news. Global conference on nuclear terrorism begins in New Delhi. तो ये नई दिल्ली के अंदर इसको, न्यू दिल्ली में इसको कराया गया है और 150 डेलीगेट्स जो कि अलग अलग देशों से यहाँ पे आए हुए हैं और पार्टिसिपेट कर रहे हैं तीन दिन के इवेंट के अंदर। तो आपका आंसर है न्यू दिल्ली। कैबिनेट अप्रूव्स प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान। ओके, तो यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान, जिसके तहत छः करोड़ रूरल हाउस होल्ड को डिजिटली करा जाएगा, लिटरेट किया जाएगा, उनको डिजिटली टेक्नोलॉजी के बारे में बताया जाएगा, कैसे आपको पैसे पे करने हैं, कैसे कैशलेस काम करना है, पूरा इनको तरीका बताया जाएगा, जिसमें छः करोड़ जो ग्रामीण हाउस होल्ड है जिनको इसका फ़ायदा मिलेगा। तो इसी स्कीम के तहत क्या लॉन्च करा गया, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान किया गया। ओके, और उसका जो टोटल बजट है वो नियर बाय ढाई हज़ार करोड़ के आसपास का है और 2019 तक इनका टारगेट है कि पूरे रूरल इंडिया को डिजिटली लिटरेसी प्रोवाइड कर दें। ओके, और ये दुनिया में ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये दुनिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट डिजिटली लिटरेसी प्रोग्राम है इस वर्ल्ड के अंदर। Okay, it is one of the largest digitally literacy program in the world. Which state has inaugurated organise seventeenth international counter terrorism seminar? तो कौन सा स्टेट है जो कि ऑर्गेनाइज करवाया है जिसने seventeenth international counter terrorism seminar? Okay, तो देखते हैं news. The Minister of State for Information and the Broadcasting, that is Colonel Rajyavardhan Singh Rathore, inaugurated the 17th International Seminar on Counter Terrorism. Okay, और ये कहाँ हुआ? मानेसर के अंदर हुआ, जो कि कहाँ पर है? हरियाणा के अंदर है। तो आपका आंसर है हरियाणा, ए आपका आंसर है। Which portal has been launched to enhance transparency and accountability as a part of the ease of doing business in the mining sector? तो माइनिंग सेक्टर के अंदर एज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ाने के लिए कौन सा ऐसा पोर्टल बनाया गया जो कि बढ़ाएगा ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी, ओके, माइनिंग सेक्टर के अंदर। तो देखते हैं न्यूज़। ओके, जो इस पोर्टल का नाम है वो है TAMRA, transparency auction monitoring and resource augmentation portal and mobile application here on tenth February. तो तमरा नाम का एक ये पोर्टल है और मोबाइल एप्लीकेशन जो कि दस फरवरी को लॉन्च किया गया। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है सी और इसका पूरा नाम है transparency auction monitoring and resource augmentation. Which is the first state in the India to establish cashless system for distribution of food grains? तो फूड ग्रेन्स यानी कि खाने के जो सामान है फूड ग्रेन्स को देने के लिए कौन सा डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कौन सा ऐसा पहला स्टेट है जिसने कैशलेस सिस्टम बनाया है? तो देखते हैं news. Gujarat became first state to establish cashless system. तो गुजरात पहला स्टेट बन गया है देश के अंदर जो कि स्टैब्लिश किया है जिसने कैशलेस सिस्टम। किस चीज़ के लिए? आपके जो फूड ग्रेन्स खरीदने के लिए, ओके, जो कि सब्सिडी पे मिलते हैं। तो यहाँ पे आप आधार पे आधार कार्ड दिखा के आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। ओके, तो आधार अनेबल्ड पेमेंट सिस्टम है जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया है। और अगर किसी के पास आधार कार्ड नहीं है और वो लेना चाहता है तो वो अपने जो डॉक्यूमेंट्स है जो कि उसने आधार कार्ड अप्लाई करने के लिए दिए हुए हैं उनको दिखा के भी ले सकता है। तो आपका आंसर है गुजरात, डी आपका आंसर है। What is the new name of Dalhousie Road in New Delhi? तो डलहौजी रोड जो कि दिल्ली के अंदर है उसका नया नाम क्या रखा गया है न्यू दिल्ली के अंदर? तो देखते हैं news. The New Delhi Municipal Corporation और council passed है proposal to change the name of Dalhousie Road to the Dara Shikoh Road. Okay, तो इसका डलहौजी रोड का नाम बदल के दारा शिकोह रोड रख दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दारा शिकोह कौन थे? एक एल्डर, सबसे अपने बड़े संत थे मुगल एम्परर शाहजहाँ के। ओके, और उन्होंने काफ़ी काम किया था और हिंदुज़म और मुस्लिम को साथ में लेके आने के लिए, इसलिए उनके नाम पे रखा गया है इस रोड का नाम। तो आपका आंसर है ए Dara Shikoh. Which card has been made mandatory for taking food grains through the public distribution system? Okay, तो कौन सा कार्ड कंपलसरी कर दिया गया है फूड ग्रेन लेने के लिए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में से, जो आपके राशन कार्ड्स होते हैं, बाकी चीज़ें जो होती हैं जहाँ पे आपको सस्ते में फूड ग्रेन्स मिलते हैं, वहाँ पे कौन सा कार्ड है जो कि मैंडेटरी कर दिया गया है? तो देखते हैं news. The central government said an Aadhaar number will be compulsory for taking food grain through the public distribution system under the National Food Security Act. तो आप पहले आपको सबको पता है कि national फूड सिक्योरिटी एक्ट आया था जिसके अंदर सस्ते में कई चीज़ें देने का और फ्री में भी राशन देने की बात हुई है, और उसके तहत अगर किसी को लेना है फूड ग्रेन्स तो क्या करना पड़ेगा, आधार कार्ड आपको दिखाना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स पर प्रोवाइड कर सकते हैं जिनके थ्रू आप अप्लाई कर रहे हैं। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है आधार कार्ड। तो आधार कार्ड इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम यहाँ पे रखा गया है। Who is the head of the sub committee of the Central Advisory Board of Education CAB to look into issue of girls education? तो गर्ल्स एजुकेशन का मैटर को देखने के लिए कौन हेड बनाए गए हैं इस कमेटी के? तो देखते हैं news. The Union HRD Minister is constituted sub committee of the Central Advisory Board of Education under the chairmanship of the Telangana Deputy CM to look into the issue of the girls education. तो तेलंगाना के जो डिप्टी सीएम है उनको ये चेयरमैनशिप दी गई है, हेड बनाया गया है गर्ल्स के जो कम एजुकेशन लेने का और कम इनरोलमेंट करने का स्कूल में, ओके, इन सब इशू को देखने के लिए। तो ये क्या नाम है इनका? कादियाम श्रीहारी इनका नाम है। तो आपका ए आपका आंसर है जो इनको हेड बनाया गया है। Which one of the following week is observe from the Feb twelve to Feb eighteen every year? तो फैब बारह से लेकर फैब अट्ठारह तक के बीच में कौन सा वीक है जो कि ऑब्जर्व किया गया है? तो देखते हैं news. National Productivity Week celebration from Feb twelve to eighteen two thousand seventeen. तो national प्रोडक्टिविटी वीक सेलिब्रेट हो रहा है बारह फैब से अट्ठारह फैब के बीच में, जिसकी जो थीम है ओके वो है from waste to profits, reduce Through reduce, recycle and reuse. Okay, waste से हम प्रॉफिट जनरेट करें, क्या करें, उसको कम करें, रिसाइकल करें और फिर उसको रीयूज़ करें। तो ये इसकी थीम है और आपका आंसर है national प्रोडक्टिविटी वीक, 12 फेब से 18 फेब के बीच में। Which is the world oldest working steam engine? तो वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट वर्किंग स्टीम इंजन कौन सा है? देखते हैं news. The Fairy Queen, oldest working steam engine Fairy Queen ready to haul heritage train once again. तो जो फेरी क्वीन है जो कि दुनिया के सबसे oldest surviving functional steam engine है, ओके, दुनिया में, वो वापस से चलने को तैयार हो गया है। कहाँ से चलेगा? कैपिटल दिल्ली से रेवाड़ी हरियाणा के बीच में चलेगा और ये 5 साल बाद में इसको चलाया जा रहा है। ओके, दिल्ली कैंट से ये चलेगी और रेवाड़ी तक ये जाएगी सिंगल ट्रिप के अंदर। इसको बनाया था, कंस्ट्रक्ट किया था इसका लोकोमोटिव किस्टन, थॉम्सन और हैविटसन ने, जो कि इंग्लैंड में किया था 1885 के अंदर। उसके बाद भी कोलकाता यानी कि कैलकाटा इसको लाया गया था। तो आपका आंसर है फेरी क्वीन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है friend. Which city is hosting India's Pharma 2017 and India's Medical Device 2017 International Conference? तो इंडियन फार्मा 2017 और Indian medical 2017 international conference host करने वाली कौन सी सिटी है? ओके, तो देखते हैं news. Union Minister of Fertilizer and Chemicals Parliamentary Affairs Shri Anant Kumar inaugurated the second edition of the Indian Pharma and Indian Medical Device International Conference in Bengaluru. तो बेंगलुरु के अंदर इसको ऑर्गेनाइज करा गया है। तो बेंगलुरु वो सिटी है जो कि ये ऑर्गेनाइज करे, जिसने इसको होस्ट किया है। ये 3 दिन का इवेंट है। ओके, और यहाँ पे जो आपकी थीम है वो है for responsible health care, for responsible health care. तो यहाँ पे जो नुकसान है जो फार्मास्यूटिकल्स के, जो आपके केमिकल्स है, उन सभी को यहाँ पे डिस्कस करा गया है। ओके, तो आपका आंसर है Bengaluru. Which city is organising second edition of the Hunar Haat? तो हुनर हट के हट के बारे में आपने सुना होगा फ्रेंड्स। और ये क्या है फ्रेंड्स, एक क्राफ्ट और, और क्यूसिन का एक संगम है। ओके, जहाँ पे क्राफ्ट और खाना दोनों के बारे में यहाँ पे बताया जाता है। ओके, और इसको ऑर्गेनाइज कर जो कराया गया है ये नई दिल्ली के अंदर इसको ऑर्गेनाइज करा गया है। वो नई दिल्ली वो सिटी है जो कि जिसने इसको ऑर्गेनाइज किया है और ये सेकंड एडिशन है हुनर हट का। ओके, और यहाँ की जो थीम थी वो थी क्राफ्ट एंड क्यूसाइन का संगम। The second Hunar Haat is been organized from 11 to 26 Feb at CP, that is Connaught Place. तो आपका आंसर है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली के अंदर इसको ऑर्गेनाइज कराया गया है। Which is the first warship to be fitted with solar panels? तो पहला ऐसा कौन सा वॉरशिप है जिसके ऊपर सोलर पैनल्स लगाए गए हैं? तो देखते हैं news. For the first time in the country solar panels have been has been installed on an Indian warship. The Survey class vessel Sir INS Sarvekshak attached with the attached with the Southern Naval Command has been fitted with the 18 sheets of the solar panel atop its hangar. तो ओके, तो सर्वेक्षक वो आईएनएस है, आईएनएस सर्वेक्षक है जिसके ऊपर क्या लगाए गए, सोलर पैनल्स लगाए गए हैं, सोलर पैनल्स लगाए गए हैं। ओके, 18 शीट लगाई गई है पैनल्स की तो एनर्जी को यूटिलाइज करने के लिए, और ये पहला वॉरशिप है अपना। तो आपका आंसर है आईएनएस सर्वेक्षक।
Which state has hosted national women parliament 2017? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, national वुमेन पार्लियामेंट 2017 कौन से स्टेट ने इसको ऑर्गेनाइज कराया है? ओके, तो देखते हैं news. National women parliament held in Andhra Pradesh. तो आंध्र प्रदेश वो स्टेट है जिसने इसको होस्ट किया है। तो आपका आंसर है सी। और यहाँ आपकी जो थीम थी वो थी empowering women strengthening democracy. Okay, और ये अमरावती के अंदर इसको कराया गया। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है Andhra Pradesh. Which city is hosting international spice conference 2017? तो इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस 2017 कौन सी सिटी ने होस्ट करी है? ओके, अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये कहाँ कराई गई है? तिरुवनंतपुरम के अंदर इसको कराया गया है। ओके, और जो पहला इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस हुआ था वो कहाँ हुआ था? गोवा के अंदर हुआ था। और ये दूसरा हो रहा है और ये कहाँ हुआ है इस बार? तिरुवनंतपुरम के अंदर हुआ है। देखते हैं अगला। Which city is hosting Indian seed congress 2017? तो इंडियन सीड कांग्रेस 2017 कौन सी सिटी होस्ट कर रही है? और इसका आंसर है Kolkata. Radha Mohan Singh inaugurates Indian seed congress 2017 in Kolkata. और ये राधे मोहन, राधा मोहन सिंह कौन है? ये यूनियन मिनिस्टर है एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर के। ओके, इनॉग-, इन्होंने इनॉग्रेट किया है किसमें? कोलकाता के अंदर, जिसकी थीम थी सीड ऑफ जॉय। ओके, तो आपका आंसर है Kolkata. Which is the first cashless township in India? तो देश की पहली कैशलेस टाउनशिप कौन सी है? ओके, तो देखते हैं news. Gujarat Narmada valley fertilisers G N F C township है जो कि भरूच के अंदर है। इन्होंने देश का पहली कैशलेस टाउनशिप होने का दावा किया है और ये बन चुके हैं देश के पहली कैशलेस टाउनशिप। ओके, यहाँ पे नियर बाय 5000 की पॉपुलेशन है और फ्लोटिंग पॉपुलेशन नियर बाय 10,000 लोगों की है एवरी डे। ओके, यहाँ पे सारे जो शॉपिंग मॉल्स है, स्कूल्स, कॉलेजेस, हॉस्पिटल्स सभी क्या हो चुके हैं? कैशलेस हो चुके हैं। तो ये पहली टाउनशिप देश के अंदर, उसका नाम है गुजरात नर्मदा वैली फर्टिलाइजर्स। तो ए आपका आंसर है। India's first floating elementary school is inaugurated in which city? तो देश का पहला फ्लोटिंग तैरता हुआ एलिमेंट्री स्कूल है जो कि इनॉग्रेट किया गया है। ये कौन से लेक में इसको इनॉग्रेट किया गया है? तो देखते हैं news. India's first floating elementary school inaugurated on Manipur Loktak lake. तो मणिपुर के अंदर जो फेमस लोकटक लेक है जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक भी है, ओके, वहाँ पे इसको ओपन किया गया है। तो आपका आंसर है ए। और इस लेक को बोलते हैं अपन लाइफ लाइन ऑफ मणिपुर भी बोलते हैं। And it is highly productive and many lives depends on the lake for endurance. यहाँ की कैपिटल है इम्फाल, चीफ मिनिस्टर है ओखराम इबोबी सिंह, गवर्नर है Najma Heptulla and it is founded in twenty first January 1972। अब देखते हैं ट्रेड एंड banking से related important questions. Which bank has partner with the insurance company Cigna T T K health? तो bank of Maharashtra ties up with the Cigna T T K. तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र वो बैंक है जिसने टाई अप किया है सिग्ना टी टी के हेल्थ के साथ में। देखते हैं अगला, which bank has tied up with the Earth Port P L C for cross border payment? तो यानी कि क्रॉस बॉर्डर दूसरे देश के अंदर पेमेंट भेजने के लिए एक बैंक ने टाई अप किया है किसके साथ में? अर्थ पोर्ट, पोर्ट एफ एल सी के साथ में। तो ये कौन सा बैंक है? यह है देश का third largest private bank Axis bank जिसने टाई अप किया है। तो आपका आंसर है डी, एक्सिस बैंक। ओके, और एक्सिस बैंक देश का पहला बैंक बन गया है जिसने जो कि अर्थ पोर्ट के साथ में कनेक्ट हुआ है ग्लोबल पेमेंट नेटवर्क के अंदर।
ये देखिए हाईलाइट्स है ये six bi monthly RBI monetary policy की। फ्रेंड्स ये पेज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले आपके पेपर के लिए, और आपको सभी ये जो repo rate, reverse repo, cash reserve ratio, सभी जो रेट्स हैं आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो ये बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी इन्होंने बताई है। तो जो अपनी रेपो रेट है वो कितनी है, 6.25 है, रिवर्स 5.75 है, cash reserve ratio 4%, S L R 20.50, M S F 6.75, bank rate 6.75। Okay, bank rate और एम एस एफ दोनों ही इक्वलेंट है। और साथ में इकोनॉमिक ग्रोथ अपन ने 2017 के 6.9 बताई है और उसके बाद में 17-18 में ये इंक्रीज करेगी। रिटेल इन्फ्लेशन फोर्थ क्वार्टर में 5% के नीचे रहेगा। ओके, और आरबीआई ने चेंज करी अपनी policy stance from accumulated to the neutral. Okay, तो इतनी चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है आने अपने आने वाले पेपर के लिए। Which bank has open branches without employees, तो कौन सा बैंक है जिसने विदाउट एम्प्लॉय के अपनी ब्रांचेस ओपन कर दी है? तो ये है बैंक ऑफ अमेरिका। ओके, यहाँ पे कुछ कैमराज लगाए गए हैं जो कि डायरेक्टली कनेक्टेड है दूसरे बैंक, दूसरे बैंक से, और वहाँ से उनको आंसर दे दिए जाएंगे। Okay, which bank has tied up with the community online for agriculture loans? Okay, community online for agriculture loans के लिए कौन से बैंक ने टाई अप किया है? तो federal bank community online in pact for agri loans. तो फेडरल बैंक है, ओके, जिन्होंने टाई अप किया है कम्युनिटी ऑनलाइन के साथ में फॉर एग्रीकल्चर लोन के लिए। तो आपका जो आंसर है वो है फेडरल बैंक, ए आपका आंसर है। Which bank has tied up with I double F C O to issue co branded debit card for farmers? ठीक है, तो I double F C O ने कौन से बैंक के साथ में टाई अप किया है to provide co branded debit card farmers के लिए? ओके, तो आपका जो आंसर है वो है bank of Baroda. Bank of Baroda वो बैंक है जिसने टाई अप किया है। Saxo bank is from which country? तो ये सैक्सो बैंक जो है ये कौन से देश से बिलोंग करता है? ओके, तो पहले देखते हैं news. ICICI Securities inks partnership with the Denmark Saxo Bank. तो आईसीसीआई, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने पार्टनरशिप करी है डेनमार्क के इस बैंक के साथ में। Okay, to enable domestic investors enter overseas market including equities and debt segments. तो जो इन्हें जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं उनको international मार्केट में प्रोवाइड करने के लिए उनको ये सब किया गया है। तो ये जो बैंक है वो कहाँ का है? डेनमार्क का ये बैंक है। तो आपका डी आपका आंसर है। तो आईसीआईसीआई बैंक है जो कि आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने इसके साथ पैक्ट साइन किया है। Which one of the following has signed an MOU with C R E D A I CREDAI West Bengal to train thousand construction workers in Kolkata and nearby villages? Okay, तो कौन सा ऐसा बैंक है जिसने एमओयू साइन किया है क्रेडाई वेस्ट बंगाल के साथ में? ओके, टू ट्रेन एक हज़ार construction worker in Kolkata and nearby villages, जो कि मिलके दोनों एक हज़ार कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को वहाँ पे ट्रेन करेंगे। ओके, ताकि जो सिविल जो ये इंडस्ट्री है, सिविल इंजीनियरिंग है या फिर जो ये कंस्ट्रक्शन मेकिंग प्रोजेक्ट्स है, ये वहाँ पे क्विक हो सकें और अच्छे से हो सकें। तो ये जो बैंक है ये है पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड। ये जो कंपनी है, माफ़ कीजिएगा बैंक नहीं है, ये पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड है जिन्होंने इनके साथ में टाई अप किया है। तो जो आपका आंसर है वो है पीएनबी हाउसिंग Finance Limited. C आपका आंसर है। देखते हैं अगला question, which bank has tied up with the Indian India Lends for loan services to first time borrowers. तो कौन सा बैंक है जिसने टाइप किया है इंडिया लैंड्स के साथ में ताकि लोन सर्विस प्रोवाइड कर सके जो फर्स्ट टाइम बोरोवर्स है, जो पहली बार लोन ले रहे हैं उन लोगों को। तो देखते हैं news. Private sector lender IDFC Bank has collaborated with the fintech startup that is India Lends to enable first time borrowers who do not have a credit history to take loans. तो जो ऐसे लोग हैं जिनके पास क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है उनको भी पहली बार लोन देने के लिए आईडीएफसी बैंक ने टाइप किया है किसके साथ में, फिनटेक स्टार्टअप के साथ में, इंडिया लेंड्स के साथ में। तो आपका जो आंसर है वो है बी, आईडीएफसी बैंक ने ये टाइप किया है। Okay, The government has recently raised rupees six seven double zero crore through sale of 2% stake in which company? तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली six seven double zero crore raise करे हैं 2% स्टेक एक कंपनी में लगा के। तो ये कौन सी कंपनी है? तो देखते हैं news. Government sales 2% in ITC held through SWTI raises rupees six seven double zero crore. Okay, तो इसका मतलब क्या है, specified undertaking of the Union Trust of India, इसके थ्रू क्या करा है, 2% जो ये गवर्नमेंट है इन्होंने लगाया किसके अंदर, आईटीसी के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है A, ITC. Which bank will finance small units in diamond sector at at concessional rates. तो कौन सा बैंक है जो कि फाइनेंस करेगा स्मॉल यूनिट्स को डायमंड सेक्टर के अंदर बहुत ही कम रेट्स के ऊपर। तो देखते हैं news. To give up a leg up to the micro small and medium enterprises in the diamond industry, Bank of Baroda is planning to launch a supply chain financing project for the industry on a pilot basis in Surat. तो सूरत के अंदर इसको लॉन्च करने की बात हो रही है और बैंक ऑफ बड़ौदा है जो कि प्लान कर रहा है एक सप्लाई चेन बनाने के लिए किसके अंदर, डायमंड सेक्टर के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा, सी आपका आंसर है। Which car brand has been sold to the French car maker Peugeot. तो देखते हैं न्यूज़, कौन सी जो कार ब्रांड है जो कि फ्रेंच कंपनी को रिसेंटली बेच दी गई है जिसका नाम है पियागो। तो देखते हैं news. Ambassador the iconic Indian car brand that will that till less than a decade ago carried both the Prime Minister and the common man is being sold to the French car maker Peugeot. Okay, तो सीके बिरला ग्रुप की एक हिंदुस्तान मोटर्स ओन्ड कंपनी है जिन्होंने इस जो एक आइकॉनिक इंडियन कार ब्रांड था एम्बेसडर, इसको बेच दिया है और 80 करोड़ रुपए में इसको साइन किया गया है और ये जो एक फ्रेंच के कार मेकर है पियागो, इनको ये दिया गया है। तो आपका जो आंसर है वो है एम्बेसडर। ओके, और 3 साल पहले ही एम्बेसडर का जो प्रोडक्शन है वो बंद कर दिया गया था। Which is the first bank to use Bharat bill payment system. तो Bharat bill payment system use करने वाला देश का पहला बैंक कौन सा है? देखते हैं news. HDFC Bank goes live on Bharat bill payment system. तो एचडीएफसी वो पहला बैंक है जो कि Bharat bill payment system use कर रहा है। तो आपका जो आंसर है वो एचडीएफसी, सी आपका आंसर है।
और एच डी एफ सी का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई के अंदर। It was founded in 1994। Chairperson कौन है अभी? आदित्य पुरी है। और टैगलाइन है इसकी we understand your world. Government has allotted rupees dash crore to India Post Payment Bank for financial year 17-18। तो गवर्नमेंट ने अलॉट किए हैं कुछ कई सारे करोड़ किसको? To the Indian Post Payment Bank को फाइनेंशियल ईयर 17-18 के लिए। तो ये कितने एलोकेट किए गए हैं? तो government allocate rupees 500 crore to the I double P P for financial year 17-18। तो 500 करोड़ है जो कि अलॉट किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। तो आपका आंसर है डी। ओके, और इसके द्वारा ये क्या करेगा? ये अपनी 650 ब्रांचेस पूरे देश में खोलेंगे इस पैसे के द्वारा। अब देखते हैं अपॉइंटमेंट से related important question. Farmajo win Somalia presidential vote. तो पहले देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, ओके, जिनके पास डुअल सिटीजनशिप भी है सोमाली और यूएस की, वो बन गए हैं अब सोमालिया के नए प्रेसिडेंट। तो आपका उनका जो नाम है वो है Farmajo. Which one of the following has not been appointed as a part-time director on the Reserve Bank of India Central Board? तो रिसेंटली तीन डायरेक्टर अपॉइंट करे गए हैं, ओके, आरबीआई सेंट्रल बोर्ड के part time. The centre appointed three part time non official directors on the Reserve Bank of India Central Board for a term of 4 year, और जिनका नाम है राजीव कुमार, अशोक गुलाटी और श्री मनीष साबरवाल। तो ये तीन पर्सन है जिनको अपॉइंट किया गया as a part time director on RBI. तो जो नहीं करे गए हैं उनका नाम है सुनील मित्रा। सुनील मित्रा है जिनको अपॉइंट नहीं किया गया as a part time director. Who has been appointed as a chief of the SEBI? तो सेबी यानी कि Security and Exchange Board of India के चीफ किनको बनाया गया है? यह है अजय त्यागी। बी आपका आंसर है। सीनियर IAS ऑफिसर है, उनको अपॉइंट किया गया है अजय त्यागी को। और सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। It was founded in twelfth April 1992। Okay, और ये रेगुलेटर है सिक्योरिटी मार्केट्स का इंडिया के अंदर। Who has been appointed as the MD of the Life Insurance Corporation of India? तो एलआईसी के एमडी किनको अपॉइंट किया गया है? ये हेमंत भार्गवा। ओके, इनको अपॉइंट किया गया है एमडी किसके? एलआईसी के। और एलआईसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। And it was founded in first September 1956। Who has been chosen for the UN project against human trafficking? तो यूएन प्रोजेक्ट जो अगेंस्ट है ह्यूमन ट्रैफिकिंग के, उसके किनको सेलेक्ट करा गया है? तो देखते हैं news. Satinder Sartaaj chosen for the UN project against human trafficking. जो सती सतिंदर सरताज है जो कि पाकिस्तानी फोक सिंगर है, उनको ये जो कैंपेन है Blue Heart campaign and awareness project against human trafficking, इसके लिए सेलेक्ट करा गया है। ओके, और इसमें 30 आर्टिस्ट और भी हैं जो दुनिया से, इसके अंदर ए आर रहमान भी है अपने, और सोनू निगम है वो भी हैं, और साथ में सतिंदर सरताज को भी अपॉइंट किया गया है। ओके, तो इसका जो आंसर है वो है डी। सतिंदर सरताज भी हैं, सोनू निगम और ए आर रहमान तीनों ही है इसके अंदर। Who has been appointed as ambassador of India to the Republic of Madagascar? तो एम्बेसडर ऑफ इंडिया कौन बनाए गए हैं to the Republic of Madagascar के? तो इसका आंसर है सुबीर दत्ता। सुबीर दत्ता ये आपका आंसर है जिनको अपॉइंट किया गया है एज ए एम्बेसडर। और इसकी जो कैपिटल है वो है अटानाना रिवो और करेंसी है मालागैसी और साथ में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आपको कैपिटल और करेंसी आपको ध्यान रखनी है इस देश की, मडागास्कर की। Who is the head of the task force to check tax evasion by the defiant shell firms? तो कई सारे जो जो सेल फर्म्स हैं उन्होंने टैक्स इवेजन किया है, उनको चेक करने के लिए टास्क फोर्स के हेड कौन बनाए गए हैं। और यहाँ पे दो पर्सन है जिनको हेड बनाया गया है, एक तो है हसमुख आदिया और साथ में corporate affair secretary Tapan Ray. Okay, तो यहाँ पे दो आपके ऑप्शन थे जिसमें आपका जो एक ऑप्शन है जो कि मैच कर रहा है, तपन रे को भी हेड बनाया गया है किसके, टास्क फोर्स के, to check the tax evasion by the different shell firms. देखते हैं अगला question, Who has been appointed as ambassador of FIFA? तो फीफा के एम्बेसडर कौन बनाया गया है? तो पहले तो फीफा की फुल फॉर्म को ले जाना जरूरी है, जो कि है Federation International de Football Association. Okay, इसका जो हेडक्वार्टर है वो ज्यूरिख में है, स्विट्जरलैंड में। It was founded in twenty one May nineteen nought four. President है यहाँ पे गियानी इन्फेंटिनो, जनरल सेक्रेटरी है फातिमा और मेंबर है यहाँ पे दो सौ चार और इसका मोटो है for the game for the world. और यहाँ पे डिएगो मैराडोना जो कि अर्जेंटीना के बहुत बड़े फुटबॉलर रहे हैं, इनको अपॉइंट किया गया है as ambassador of the FIFA. तो आपका आंसर है A. Who has been appointed as ambassador of India to the Republic of Philippines? तो एम्बेसडर ऑफ इंडिया कौन बनाए गए हैं to the Republic of Philippines? ये बनाई गई है नारिंदर चौहान। नारिंदर चौहान को अपॉइंट किया गया है। तो आपका आंसर है बी। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, करेंसी है पेसो और प्रेसिडेंट है Rodrigo. Who has been appointed as the first woman director of Indian Institute of Management? तो आईआईएम की पहली वुमेन डायरेक्टर कौन अभी बनाई गई है, जिनका नाम है नीलू रोह मित्रा। ये फर्स्ट आईआईएम की वुमेन डायरेक्टर है नीलू रोह मित्रा। आपका आंसर है सी। ओके, और ये अभी कहाँ पर है? ये अभी कहाँ, जम्मू यूनिवर्सिटी से हैं और appointed as a director of Indian IIM Himachal Pradesh and she has become the first woman to helm at I I T I M in that capacity. Okay, तो ये अभी अपॉइंट करी गई है आई I am Sirmaur में जो हिमाचल प्रदेश में है उनकी director. Who has been appointed as the Pakistan first women foreign secretary? तो पाकिस्तान की first women secretary foreign secretary किनको अपॉइंट किया गया है? यह है तहमीना जंजुआ। डी आपका आंसर तहमीना है जो कि पाकिस्तान की पहली वुमेन फॉरेन सेक्रेटरी बनाई गई हैं। Okay, who has been elected as president of the Associated Chamber of Commerce and Industry of India? तो एसोचैम की प्रेसिडेंट किनको सेलेक्ट करा गया है? यह है संदीप जाजोरिया। ओके, संदीप जाजोरिया जी है जिनको अपॉइंट किया गया है as a president of the Associated Chamber of Commerce and Industry of India, जिसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में and it was founded in nineteen twenty. अब देखते हैं awards. Who has won Israel prestigious Genesis Prize? तो इसराइल का जो प्रेस्टिजियस जेनेसिस प्राइज है वो किनको दिया गया है? तो एक इंडियन ओरिजिन है स्कल्प्टर अनीश कुमार, उनको ये प्राइज़ दिया गया है। ओके, जो कि जिन्होंने ज्यूइश कम्युनिटी जो कम्युनिटी है उनको लेके, ज्यूइश वैल्यूज़ को लेके काफ़ी काम कर रहे हैं वहाँ पे, और रिफ्यूजी क्राइसिस को लेकर भी उन्होंने काफ़ी हेल्प कर रहे हैं वो, तो उनको ये दे रहा है, दिया गया है जेनेसिस प्राइज़। तो आपका आंसर है अनीश कपूर। इसराइल का ये बहुत बड़ा अवार्ड है। Hyderabad surgeon Raghu Ram wins B C Roy award. तो हैदराबाद के जो सर्जन है। Okay, doctor P Raghuram, president of the association of breast surgeon of India, has won the prestigious doctor B C Roy national award for outstanding performance in the field of socio medical relief for 2016। Okay, which airport has won centre for Asia Pacific aviation award? तो एशिया पैसिफिक एविएशन अवार्ड 2017 का कौन से एयरपोर्ट को दिया गया है? देखते हैं news. G M R Hyderabad airport bags C A P A, that is centre for Asia Pacific aviation award. तो आपका आंसर है Hyderabad. Who has entered in a Guinness Book of World Record by building a 14.84 meter high sand castle, castle? Okay, तो Guinness book of world record में किनका नाम आया जिन्होंने मिट्टी से इतना बड़ा बिल्डिंग बनाई है? तो देखते हैं news. Sudarshan tallest sand castle storms into the Guinness world record. तो सुदर्शन पटनायक बहुत ही फेमस है उड़ीसा के पर्सन, इन्होंने ये दुनिया का सबसे बड़ा सैंड कैसल बनाया है। अब देखते हैं फिफ्टी नाइन ग्रैमी अवार्ड 2017। तो ग्रैमी अवार्ड रिसेंटली दिए गए हैं जो कि न्यूज़ में काफ़ी थे, क्योंकि यहाँ पे एडले ने अपना जो ग्रैमी अवार्ड है उसको ब्रेक करके उसको ब्रेक करके शेयर किया था। ओके, शेयर किया था बियॉन्से के साथ में, तो इसीलिए काफ़ी न्यूज़ में था। और आपको ध्यान रखना है कि एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड किसको मिला है, एडले को। आपको दो तीन चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे ध्यान रखनी है। एक तो एल्बम ऑफ द ईयर जिसका नाम 25 था, ये एडले को मिला है। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर इसका नाम हेलो है, ये भी एडले को। और सॉन्ग ऑफ द ईयर ये भी एडले को। ओके, तो ये तीन चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है। और इन्होंने अपना अवार्ड को तोड़ के अपनी जो इंस्पिरेशन है बियॉन्से, उनको ये आधा दिया था, जो कि वहाँ पे काफ़ी न्यूज़ में आया था और इसलिए आपको याद रखना ज़रूरी है। British Academy of Film and Television award BAFTA award 2017। तो बैफ्टा भी अवार्ड्स अभी दिए गए हैं और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंडिया में जो न्यूज़ में फ्लैश में हुए हैं वो देव पटेल हुए थे, क्योंकि उनको ये अवार्ड मिला था लायन मूवी के लिए फॉर बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर। तो आपको चीज़, दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। पहली तो जो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है बैफ्टा में वो ला ला लैंड को मिला है। ओके, और इसके अलावा देव पटेल को जो मिला है वो लायन मूवी के लिए मिला है बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर। अब देखते हैं sports related important news. National badminton championship हुई थी अभी, eighty first national badminton senior badminton championship हुई थी, जहां पे सौरभ वर्मा जीते हैं और ऋतुपर्णा जी, दास जीती है। तो आपको दो नाम ध्यान रखना है, नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप के पूछे गए तो सौरभ वर्मा और ऋतुपर्णा दास, इन दोनों ही अपने अपने खिताब जीते हैं मेल और फीमेल में। Which country has been banned from London world world athlete championship 2017? तो लंदन के अंदर अभी रिसेंटली होने वाली है वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप, तो कौन सा देश है जिसको बैन कर दिया गया है? ये रशिया वो देश है जिसको बैन कर दिया गया है। तो आपका आंसर है ए। ओके, और इनको सभी इंटरनेशनल कंपटीशन से बैन कर दिया गया था 2015 से, क्योंकि इनकी जो रिपोर्ट आई थी, इन्होंने अपने जो कई सारे प्लेयर्स हैं उनको अच्छे से कभी भी इन्होंने देखा नहीं, उनके डोपिंग चार्जेस और उनको हेल्प और करी कई जगह पे, तो इस वजह से इस देश को बैन कर दिया गया है।
Mission eleventh million launch in New Delhi. तो मिशन इलेवेंथ मिलियन क्या है, इलेवन मिलियन क्या है फ्रेंड्स? ये एक नरेंद्र मोदी ने फुटबॉल को देश में एक बहुत बड़ा sports बनाने के लिए इसको लॉन्च किया है। ओके, तो मिशन इलेवन मिलियन इसको नाम दिया गया है। ये biggest school sports outreach programme है जो कि ministry of state for youth and affair and sports minister है यानी कि विजय गोयल, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। ओके, और प्रेसिडेंट कौन है, कौन है अभी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के? यह है Shri Praful Patel. What is the name of the official mascot of FIFA under 17 world cup? तो फीफा अंडर 17 जो वर्ल्ड कप इंडिया में होने वाला है, ओके, जो कि नियर बाय ढाई सौ दिन ही आगे है, तो इसका ऑफिशियल मस्कट क्या है? इसका है खेलो। ओके, खेलो इसका नाम है, ये देख सकते हैं आप। और ये कहाँ पे होएगा? न्यू दिल्ली जवाहरलाल नेहरू में इसको स्टार्ट किया जाएगा। ओके, माफ़ कीजिएगा, न्यू दिल्ली में इसको इनॉग्रल किया गया है इस मैस्कॉट को। ओके, द क्या है ये कि क्लाउडेड लेपर्ड है, it's endangered wild cat whose habitat extend from the Himalayas foothill to the mainland South East Asia. Okay, तो ये जो मैस्कट है ये न्यू दिल्ली के अंदर इसको अनवील किया गया। अब देखते हैं फीफा के बारे में तो कुछ एक और इन्फॉर्मेशन। इसका हेडक्वार्टर मैंने आपको बताया ज्यूरिख में है और बाकी founded in twenty first May nineteen nought four. President है गियानी इन्फेंटिनो, मेंबर है इसके 204 और मोटो है for the world, for the game, for the world. Which team has won blind T twenty world cup 2017? तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिसेंटली इंडिया के अंदर blind T twenty world cup हुआ था 2017 के अंदर, जिसके अंदर इंडिया ने ये टूर्नामेंट जीत लिया है, पाकिस्तान को हराया फाइनल के अंदर और ये टूर्नामेंट जीत लिया है। लीग मैचेस में पाकिस्तान ने भी इंडिया को हराया था, लेकिन फाइनल मैच में इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया है। ओके, पाकिस्तान ने 197 रन बनाए थे 9 विकेट पर और इंडिया ने इसको पा लिया था। और यहाँ पे मैन ऑफ द मैच बनाए गए Prakash, man of the series बनाए गए बांदर मुनीर और ये इंडिया में कराया गया। उसके जो ब्रांड एम्बेसडर है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, वो है legendary player Rahul Dravid. Okay, Rahul Dravid इसके ब्रांड एम्बेसडर थे। Who is the fastest to take 250 test wickets in terms of matches played? तो 250 टेस्ट विकेट लेने वाले सबसे कम मैचेस में दुनिया के कौन से बॉलर हैं? यह है अश्विन, रविचंद्रन अश्विन जो अपने ऑफ स्पिनर हैं। ओके, इनको रिकॉर्ड बनाया इन्होंने 250 टेस्ट विकेट लेने का फास्टेस्ट मैचेस के अंदर। इससे पहले डेनिस लिली का था 48 मैचेस के अंदर और इंडिया की तरफ से जो फास्टेस्ट, फास्टेस्ट पहले था वो था अनिल कुंबले के द्वारा, जो कि उन्होंने 55 टेस्ट मैच में लिए थे और इन्होंने एक कारनामा बहुत ही कम टेस्ट मैच में पूरा कर दिया है। तो आपका आंसर है रविचंद्रन अश्विन। अब देखते हैं डेथ से related important question. Colonel Nizamuddin pass away recently, he was a confidant of. तो कर्नल निजामुद्दीन की रिसेंटली डेथ हुई थी, काफ़ी न्यूज़पेपर में आया था, ये किसके कन्फिडेंट थे? तो देखते हैं news. Subhash Chandra Bose confidant colonel Nizamuddin passes away. तो ये सुभाष चंद्र बोस के साथ में थे जो कि उनकी रिसेंटली डेथ हुई है और उन्होंने उनको 2 साल तक सर्व किया है और ये उनके बोस के ड्राइवर भी रह चुके थे। ओके, उनकी रिसेंटली एक सौ सात, एक सौ सोलह साल की उम्र में डेथ हुई है। Racharla Samrajyam passed away recently, who she was. तो ये राचरला कौन थी जिनकी रिसेंटली डेथ हुई है? ओके, ये एक फ्रीडम फाइटर थी जिन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया था। ओके, 1942 के अंदर। तो आपका आंसर है freedom fighter.
Peter Mansfield pass away recently, who he was. तो पीटर मैंसफील्ड जो कि नोबेल प्राइज विनर है, जिन्होंने एमआरआई का डेवलपमेंट किया था, यानी कि मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ओके, इसको बनाया था, जिनको नोबेल प्राइज भी मिला था, फिजिसिस्ट थे ये, ओके, और उनकी रिसेंटली डेथ हुई है। तो ये थे scientist. Dharmsheel Chaturvedi has passed away recently, who he was. तो धर्मशील चतुर्वेदी की रिसेंटली डेथ हुई थी, ये कौन थे? ओके, ये बहुत ही फेमस इमिनेंट थिंकर थे, राइटर थे और जर्नलिस्ट थे फ्रेंड्स। ओके, तो आपका आंसर है राइटर भी हैं जर्नलिस्ट भी है, यानी कि डी आपका आंसर है। सो फ्रेंड देखते हैं अभी बुक से related important question. Rajnath Singh releases the book title Veerappan chasing the brigade brigand. Okay, तो वीरप्पन नाम की एक बुक है जो कि राजनाथ सिंह ने अभी रिलीज करी है और ये किनके द्वारा लिखी गई थी? के विजय कुमार के द्वारा, जो कि सीनियर सिक्योरिटी एडवाइजर है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में। ओके, और विजय कुमार ये वही पर्सन है जो कि हेड थे स्पेशल टास्क फोर्स के, जिन्होंने वीरप्पन को मारा था ऑपरेशन कोकून के अंदर 2014 के 2004 के अंदर। ओके, और ये काफ़ी बड़े रोल मॉडल भी है नए आईपीएस ऑफिसर्स के लिए, इसीलिए इनके नाम इन्होंने ये किताब लिखी और इसको रिलीज़ करी राजनाथ सिंह ने। सो फ्रेंड्स, ये आज के ये हमारे सेकंड वीक के फैब के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है।
And friends, if you are not subscribed our channel till now, then click on this logo to subscribe our YouTube channel for daily videos and for daily newspaper editorials, vocabs and quiz. Download Vocab 24 app now. And if you enjoyed this video, then don't forget to like and share this video with your friends and give your feedback while commenting on this video. So friends, thank you and all the best for upcoming exam. Hope you like this video.